हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल ITI GUIDELINE में। मैं हूं RAM VYAS यादव और आज मैं फिर से आप लोग के लिए MCQ क्वेश्चन प्रोवाइड करवा रहा हूं, जो कि क्लास नंबर कितना है, 40 है। इसका पहले 30 क्लास नंबर, 39 क्लास नंबर तक हो चुका है। जिन विद्यार्थियों ने कर लिया उन्होंने ठीक है रिवीजन भी कर सकते हैं और जिनका छूट गया है प्ले लिस्ट से जा करके देख सकते हैं दोस्तों। तो आइए दोस्तों क्लास को शुरू करते हैं। उससे पहले चैनल पर जितने भी नए विद्यार्थी होंगे, पहली बार विजिट किए होंगे या फिर वीडियो को देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, तो फटाफट आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जैसे कि इस पे मैं हमेशा आप लोग के लिए वीडियो अपलोड करते रहता हूं, जिससे कि आपका भविष्य उज्जवल बन सके दोस्तों। तो आइए दोस्तों क्लास को शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, क्वेश्चन को बढ़िया तरीके से पढ़िएगा, समझिएगा और आंसर दीजिएगा। तो राइट क्वेश्चन क्या है दोस्तों? क्वेश्चन है प्रथम स्पार्क कहाँ पर उठना चाहिए? प्रथम स्पार्क कहाँ पर उठना चाहिए? ऑप्शन आपका सामने है, काजखंड के मध्य में, काजखंड के बाएं हाथ के सिरे पर, काजखंड के दाएं हाथ के सिरे पर, काजखंड के उच्च स्पॉट पर। तो राइट आंसर करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? क्वेश्चन को और ऑप्शन को पढ़ते पढ़ते आपको फटाफट कमेंट बॉक्स में आंसर दे देना है दोस्तों। तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, काजखंड के उच्च स्पॉट पर। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन है कि रफ ग्राइंडिंग के लिए रिकमेंडेड कट की गहराई होती है। क्वेश्चन क्या है? रफ ग्राइंडिंग के लिए रिकमेंडेड कट की गहराई होती है। ऑप्शन आपका सामने है 0.010 mm से 0.020 mm, 0.015 mm से 0.03 mm, 0 mm। अगला है कि 0.015 mm से 0.050 mm, 0.020 mm से 0.040 mm। तो राइट आंसर करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? ये सारे क्वेश्चन में ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा बढ़िया तरीके से इसको याद कीजिएगा कि कंफ्यूज ना कर सके। तो राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। क्या होगा? 0.015 mm से 0.030 mm। Correct answer right answer option number B. चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन है कि ड्रेन्स स्ट्रक्चर की व्हील किसके लिए प्रयोग किया जाता है? फिलिंग जब ब्लैंक दिया हुआ उसको भरना है। ड्रेन्स स्ट्रक्चर का व्हील किसके लिए प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, rough grinding, super finishing, finishing, उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर जो हमारा होगा वो होगा फिनिशिंग। ड्रेन्स स्ट्रक्चर का व्हील फिनिशिंग के लिए प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे।
QUESTION है कि फाइन ग्रेन साइज का व्हील किसके लिए प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है। QUESTION क्या है, फिर से एक बार रिपीट कर लीजिए कि फाइन ग्रेन साइज का व्हील किसके लिए प्रयोग किया जाता है? सुपर फिनिशिंग के लिए, फिनिशिंग के लिए, ग्राइंडिंग के लिए, रफ ग्राइंडिंग के लिए। तो राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर करेक्ट आंसर जो हमारा होगा वो होगा फिनिशिंग के लिए। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। ठीक है, किसके लिए? फिनिशिंग के लिए। चलिए अगला QUESTION की ओर चलते हैं। अगला QUESTION जो हमारा है कि सॉफ्ट ग्रेड व्हील कैसी धातुओं की ग्राइंडिंग के लिए प्रयोग किया जाता है? सॉफ्ट ग्रेड व्हील कैसी धातुओं की ग्राइंडिंग के लिए प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, सॉफ्ट, हार्ड, साधारण, उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर जो हमारा होगा hard. Option number B correct answer right answer दोस्तों। सॉफ्ट ग्रेड व्हील कैसी धातुओं की ग्राइंडिंग के लिए प्रयोग किया जाता है? तो हार्ड के लिए किया जाता है। चलिए इसी के साथ अगला QUESTION आपके स्क्रीन पे QUESTION है कि कोंड्रम ब्लैंक जगह दिया हुआ है, इसको भरना है, प्रकार के एब्रेसिव है, कैसी है? कोंड्रम किस प्रकार के एब्रेसिव है? ऑप्शन आपका सामने है, प्राकृतिक, कृत्रिम, सिलिकॉन कार्बाइड, एल्युमिनियम ऑक्साइड। तो राइट आंसर करेक्ट आंसर क्या होगा भाई? ऑप्शन नंबर ए प्राकृतिक। प्राकृतिक हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। कोंड्रम जो हमारा है प्राकृतिक प्रकार का एक एब्रेसिव है। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला QUESTION आपके स्क्रीन पे QUESTION है कि टूल रेस्ट तथा व्हील के बीच न्यूनतम ब्लैंक जगह कितना एमएम होना चाहिए? टूल रेस्ट तथा व्हील के बीच न्यूनतम गैप कितना एमएम होना चाहिए? सोलह एमएम है, तो ऑप्शन आपका सामने है 0.5 से 1.0 एमएम, 1.0 से 1.5 एमएम, 1.5 से 2.0 एमएम, 2.0 से 2.5 एमएम। तो राइट आंसर करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर जो हमारा होगा 1.5 से 2.0 एमएम। ऑप्शन नंबर सी 1.5 से 2.0 एमएम करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला QUESTION आपके स्क्रीन पे QUESTION है कि रीशार्पनिंग करने के लिए टैप के किस स्थान पर ग्राइंडिंग करते हैं? रीशार्पनिंग करने के लिए टैप को किस स्थान पर ग्राइंडिंग करते हैं? ऑप्शन आपका सामने है, फ्लूट्स, थ्रेड्स, डायमीटर, रिलीफ। तो राइट आंसर करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर जो हमारा होगा वो होगा फ्लूट्स। रीशार्पनिंग करने के लिए टैप किस स्थान पर ग्राइंड करते हैं? तो फ्लूट्स पे। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला QUESTION आपके स्क्रीन पे QUESTION है कि व्हील की विशेष बैलेंसिंग की जाती है, व्हील की बैलेंसिंग की जाती है। ऑप्शन आपका सामने है, व्हील की साइडों को समानांतर करने के लिए, बाहरी व्यास को बोर के संकेंद्रित बनाने के लिए, व्हील की प्रत्येक पोजीशन पर एक समान भार करने के लिए, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर जो हमारा होगा व्हील की प्रत्येक पोजीशन एक समान भार करने के लिए, व्हील की प्रत्येक पोजीशन पर एक समान भार करने के लिए। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला QUESTION आपके स्क्रीन पे। QUESTION है कि निम्नलिखित में से कौन सा ब्रांड प्रायः ग्राइंडिंग व्हीलों पर प्रयोग में लाया जाता है? निम्नलिखित में से कौन सा ब्रांड प्रायः ग्राइंडिंग व्हीलों पर प्रयोग में लाया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है, विट्रीफाइड, शैलक, रबड़, सिलिकेट। तो राइट आंसर करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर जो हमारा होगा विट्रीफाइड। निम्नलिखित में से कौन सा ब्रांड प्रायः ग्राइंडिंग व्हीलों पर प्रयोग में लाया जाता है? तो विट्रीफाइड को। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। चलिए इसी के साथ अगला QUESTION आपके स्क्रीन पे। QUESTION है कि ग्राइंडिंग व्हील किस एब्रेसिव से बना होता है? ग्राइंडिंग व्हील किस एब्रेसिव से बना होता है? ऑप्शन आपका सामने है, aluminium oxide, diamond, silicon carbide, corundum, corundum. तो राइट आंसर करेक्ट आंसर क्या होगा भाई? राइट आंसर जो हमारा होगा silicon carbide. Option number C हमारा correct answer right answer. Grinding wheel किस एब्रेसिव से बना होता है? तो सिलिकॉन कार्बाइड से। चलिए इसी के साथ अगला QUESTION आपके स्क्रीन पे। QUESTION है कि ग्राइंडिंग व्हील की धार समाप्त हो गई है तथा उसका फेस चिकना हो गया है, यह कहलाता है क्या? क्या है QUESTION? ग्राइंडिंग व्हील की धार समाप्त हो गई है तथा उसके फेस चिकना हो गया है, यह कहलाता है क्या कहलाता है? टर्निंग, ड्रेसिंग, लोडिंग, ग्लेजिंग। तो राइट आंसर करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number D glazing. Right answer जो हमारा होगा क्या होगा? Glazing, ऑप्शन नंबर डी। चलिए सभी विद्यार्थी याद करेंगे। इसी के साथ अगला QUESTION आपके स्क्रीन पे। QUESTION है कि ग्राइंडिंग व्हील के पोर भर गए हैं, यह कहलाती है क्या? ग्राइंडिंग व्हील के पोर भर गए हैं, यह कहलाती है क्या? ऑप्शन आपका सामने है, टर्निंग, ड्रेसिंग, लोडिंग, ग्लेजिंग। तो राइट आंसर करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर जो हमारा होगा ड्रेसिंग, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर क्या होगा? ड्रेसिंग। चलिए इसी के साथ अगला QUESTION आपके स्क्रीन पे।
QUESTION है कि ग्राइंडिंग व्हील की समअक्षीय गति के लिए आकार प्रदान करना कहलाता है क्या? क्या है QUESTION? ग्राइंडिंग व्हील की समअक्षीय गति के लिए आकार प्रदान करना कहलाता है क्या? ऑप्शन आपका सामने है, टर्निंग, ड्रेसिंग, लोडिंग, ग्लेजिंग। तो राइट आंसर करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर जो हमारा होगा टर्निंग, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर। दोस्तों ध्यान से पढ़िएगा, समझिएगा और याद कीजिएगा। तो राइट आंसर क्या होगा हमारा? Turning, option number A correct answer right answer. चलिए इसी के साथ अगला QUESTION और आज का लास्ट QUESTION आपके स्क्रीन पे। QUESTION है रेजिनाइड ब्रांड किसे बनाया जाता है? रेजिनाइड ब्रांड किससे बनाया जाता है? ऑप्शन आपका सामने है लिनेन, रेजिन, फ्लेनेल, बुडिस्ट। तो राइट आंसर करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? वो होगा रेजिन। रेजिनाइड ब्रांड किससे बनाया जाता है? तो रेजिन से बनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर राइट आंसर दोस्तों। चलिए वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगा होगा, नॉलेजेबल होगा, तो फटाफट वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। अगर ज़्यादा खुश हो गए हैं, ज़्यादा बढ़िया लगा होगा तो दोस्तों के साथ आप लोग शेयर कर दीजिए। चलिए थैंक्स फॉर वाचिंग दोस्तों, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों, बाय बाय।